ओडिशा के प्रशासनिक इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ है। ओडिशा के मुख्यमंत्री के पास निजी सचिव या प्रधान सचिव के पद पर कोई अधिकारी नहीं है। ये दोनों पद अब खाली पड़े हैं। हालांकि ये दोनों पद प्रशासनिक रूप से महत्वपूर्ण हैं, लेकिन सत्ता के गलियारों में चर्चा है कि सरकार ने यहां किसी की नियुक्ति क्यों नहीं की है। पूर्व तट रेलवे से मिली जानकारी के मुताबिक पूर्वी तटीय क्षेत्र में वंदे भारत में यात्रा करने वाले यात्रियों के आंकड़ों के अनुसार कुल यात्रियों में से औसतन सैंतालीस दशमलव छह परसेंट युवा और 25 से 50 वर्ष की आयु वर्ग के श्रमिक वर्ग के हैं, जो परिवहन के अन्य साधनों से ऊपर वंदे भारत एक्सप्रेस पसंद करते हैं। ओडिशा के नयागढ़ में आज तड़के तीन बजे एक भीषण हादसा हो गया। यहां स्थित एक कपड़ा शोरूम में भयंकर आग लग गई। इसका पता तब चला जब आसपास के लोगों ने दुकान के अंदर से धुआं निकलते देखा। इसके बाद दमकल विभाग को इसकी सूचना दी गई। किसी तरह से आग पर तो काबू पाया जा सका, लेकिन दुकानदार को करोड़ों का नुकसान हो गया। राज्य सरकार ने तिरपन और ओएस अधिकारियों का तबादला कर दिया है। इन्हें मिलाकर पिछले सात दिनों में जिला स्तर पर कार्यरत कुल 250 ओएस अधिकारियों का तबादला किया गया है। राजस्व और आपदा प्रबंधन विभाग द्वारा जारी एक अधिसूचना के अनुसार तिरपन ओएस अधिकारियों को विभिन्न स्थानों पर तहसीलदार, डिप्टी कलेक्टर और बीडीओ के रूप में नियुक्त किया गया है। कांग्रेस विधायक सीएस राजेन एक्का को गुरुवार को सुंदरगढ़ जिले के राजगांगपुर में एक सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र सीएचसी में मरीजों का इलाज करते और दवाएं लिखते हुए पाया गया। राजगांगपुर से ओडिशा विधानसभा के लिए चुने जाने से पहले विधायक एक्का पेशे से डॉक्टर थे। ओडिशा में इस साल 2800 से अधिक लोग स्क्रब टाइफस बीमारी की चपेट में आए हैं, जो पिछले साल की तुलना में 80 फीसदी अधिक है। लोगों के अधिकाधिक संख्या में संक्रमित होने की क्या वजह है, इसकी जांच करने राज्य में आई केंद्रीय टीम ने अपनी रिपोर्ट सौंप दी है। इसमें कई चीजों को संक्रमण के लिए दोषी ठहराया गया है। पैसों की कमी के आगे इंसान किस हद तक मजबूर हो जाता है, इसका जीता जागता उदाहरण है आदिवासी लड़की नमिता भोई। तेईस साल की नमिता कबड्डी में कई दफा जीत हासिल करने के बाद भी आज दूसरों के घरों में काम करने और बकरियां चराने पर मजबूर हैं। साल 2014 में उन्होंने ओडिशा अंडर 14 कबड्डी टीम की कप्तानी भी की थी। ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने पैरा एशियाई खेलों में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले ओडिया खिलाड़ी प्रमोद भगत के लिए दो करोड़ रुपए के नकद पुरस्कार की घोषणा की। भगत ने चीन के हांगझोउ में चल रहे एशियाई पैरा खेलों में पैरा बैडमिंटन पुरुष एकल एस एल तीन स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है।
उन्होंने अपने समकक्ष नितेश कुमार के खिलाफ कड़े मुकाबले में जीत के बाद स्वर्ण पदक हासिल किया। बाहानगा में हुए दर्दनाक रेल हादसे में क्षतिग्रस्त होने वाले कोरोमंडल एक्सप्रेस के इंजन एवं कोच को नीलाम किया गया है। पिछले दो जून को बाहानगा में ट्रेन हादसे के बाद से कोरोमंडल एक्सप्रेस के इंजन और कोच के साथ यशवंतपुर हावड़ा एक्सप्रेस के दो कोच बाहानगा रेलवे स्टेशन पर पड़े हुए हैं। ऐसे में अब ये सभी इंजन एवं कोच की नीलामी की गई है। एक प्रेमी जोड़ा शादी करने की गुहार लगाने के लिए थाने पहुंच गया। दोनों की जाति अलग होने के कारण स्वजन उनके विवाह का विरोध कर रहे थे। दोनों गोविंदपुर थाने में पहुंचे, जहां पुलिस ने मामला सुंदरगढ़ जिले के होने के कारण धरुआडीही थाने जाने की सलाह दी। धरुआडीही थाने पहुंचने पर पुलिस ने कहा कि वो कोर्ट में जाकर शादी करने के लिए स्वतंत्र हैं। ओडिशा की राजधानी भुवनेश्वर पहुंचे केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने मेरी माटी मेरा देश अभियान के तहत विशेष ट्रेन अमृत कलश यात्रा को हरी झंडी दिखाई है। यह ट्रेन दो सौ सत्तर कलश मिट्टी भरकर भुवनेश्वर से दिल्ली के रवाना हो गई है। धर्मेंद्र प्रधान ने इस मौके पर मीडिया से भी बात की। मुकेश अंबानी को जान से मारने की धमकी मिली है। मुकेश को 27 अक्टूबर को एक ईमेल पर जान से मारने की धमकी मिली, जिसमें 20 करोड़ रुपए न देने पर गोली मारने की धमकी दी गई। भारत ने शुक्रवार को संयुक्त राष्ट्र महासभा में जॉर्डन मसौदा प्रस्ताव पर मतदान करने से दूरी बना ली। इसमें इजरायल हमास युद्ध में तत्काल मानवीय युद्ध विराम और गाजा पट्टी में निर्बाध मानवीय पहुंच का आह्वान किया गया था। उन्होंने कहा कि मैं हैरान और शर्मिंदा हूं कि हमारे देश ने गाजा में युद्ध विराम के लिए मतदान करने से परहेज किया। भाजपा सांसद निशिकांत दुबे और टीएमसी सांसद महुआ मोइत्रा के बीच विवाद कम होता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है। निशिकांत दुबे ने शनिवार को आरोप लगाया कि कैश फॉर क्वेरी विवाद के बीच गवाह को प्रभावित करने का प्रयास किया जा रहा है और उन्होंने लोकसभा अध्यक्ष से कार्रवाई करने का आग्रह किया। पिछले कुछ ही दिनों में प्याज की कीमत में भारी वृद्धि देखी गई, जो लोगों के बजट को प्रभावित करने लगा है। नवरात्रि से पहले प्याज की कीमत 25 से 30 रुपए प्रति किलो थी, जो तीन दिनों में 55 से 60 रुपए प्रति किलो हो गई है और अब बाजारों में पैंसठ से 70 रुपए प्रति किलो बिक रही है। पीएम मोदी ने आज रोजगार मेले के तहत इक्यावन हजार युवाओं को नियुक्ति पत्र सौंपे। पीएम ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए रोजगार मेले को संबोधित करते हुए कहा कि अब सरकार केवल घोषणा ही नहीं करती, काम भी करती है। विपक्षी पार्टी बांग्लादेश नेशनलिस्ट ने प्रधानमंत्री शेख हसीना के इस्तीफे और अगले साल आम चुनावों की देखरेख के लिए एक गैरपक्षपातपूर्ण कार्यवाहक सरकार को सत्ता सौंपने की मांग की है। विपक्षी पार्टी ने इस मांग को लेकर राजधानी में एक सामूहिक रैली आयोजित करने की योजना बनाई है।
न्यूजीलैंड के खिलाफ धर्मशाला में खेले जा रहे आईसीसी वर्ल्ड कप 2023 के 27वें मैच में डेविड वार्नर और ट्रेविस हेड का बल्ला जमकर बोला। विश्व कप में अपना डेब्यू मैच खेल रहे हेड ने चौके छक्कों की बरसात करते हुए सड़सठ गेंदों पर 106 रन की यादगार पारी खेली। दूसरे छोर से इनफॉर्म बल्लेबाज वार्नर ने भी बल्ले से खूब धमाल मचाया। पांच मैचों में सिर्फ एक जीत और हाथ लग चुकी है चार हार। आईसीसी वर्ल्ड कप 2023 में यह हाल डिफेंडिंग चैंपियन इंग्लैंड का है। अफगानिस्तान और फिर श्रीलंका जैसी टीम ने इस टूर्नामेंट में जोस बटलर की सेना को चारों खाने चित किया है। टीम इंडिया के खिलाफ अगर इंग्लैंड के हाथ से जीत फिसली तो टीम के विश्व कप सफर पर ब्रेक लग जाएगा। धर्मशाला के मैदान पर भले ही डेविड वार्नर लगातार तीसरा शतक लगाने से चूक गए, लेकिन कंगारू ओपनर ने अपनी आतिशी बल्लेबाजी से जमकर धमाल मचाया। वार्नर ने विस्फोटक अंदाज में खेलते हुए पैंसठ गेंदों पर इक्यासी रन कूटे। वार्नर ने अपनी इस पारी के दौरान छप्पन रन सिर्फ 11 गेंदों पर चौके छक्कों से बटोरे। ऑस्ट्रेलियाई बैटर ने खास मामले में विराट कोहली को भी पीछे छोड़ दिया है। आईसीसी वर्ल्ड कप 2023 के 27वें मैच में ऑस्ट्रेलिया की भिड़ंत न्यूजीलैंड के साथ हो रही है। कंगारू टीम की ओर से डेविड वार्नर और ट्रेविस हेड ने जमकर तबाही मचाई। वार्नर ने इक्यासी रन की दमदार पारी खेली तो हेड ने तूफानी शतकीय पारी खेली। हालांकि पार्ट टाइम गेंदबाज ग्लेन फिलिप्स न्यूजीलैंड टीम के लिए मसीहा साबित हुए और उन्होंने वार्नर हेड समेत तीन कंगारू बल्लेबाजों को चलता किया। ऑस्ट्रेलियाई टीम इस समय वर्ल्ड कप 2023 में व्यस्त है। इसके बाद ऑस्ट्रेलियाई टीम भारत के खिलाफ पांच टी इंटरनेशनल मैचों की सीरीज खेलेगी। मैथ्यू वेड इस सीरीज में ऑस्ट्रेलियाई टीम की कमान संभालेंगे। अनुभवी डेविड वार्नर, स्टीव स्मिथ और ट्रेविस हेड स्क्वाड में अपनी जगह पाने में कामयाब हुए हैं। जाने ऑस्ट्रेलिया स्क्वाड में किसे मिली जगह और कौन हुआ बाहर। वनडे विश्व कप 2023 का आधा सफर खत्म हो चुका है। टीमों के बीच लगातार कांटेदार टक्कर देखने को मिल रही है। भारतीय टीम का इस विश्व कप में अब तक शानदार प्रदर्शन रहा। टीम इंडिया की तरफ से कप्तान रोहित शर्मा से लेकर विराट कोहली तक का बल्ला जमकर गरज रहा है। विराट कोहली ने पिछले मैच में न्यूजीलैंड के खिलाफ रनों की बरसात की थी। भारतीय टीम को विश्व कप 2019 के सेमीफाइनल में हार का सामना करना पड़ा था। 11 जुलाई 2019 को न्यूजीलैंड ने टीम इंडिया को हराकर फाइनल में एंट्री की थी। हालांकि खिताबी मैच में न्यूजीलैंड को इंग्लैंड के खिलाफ हार झेलनी पड़ी थी। यह मैच पूर्व भारतीय कप्तान महेंद्र सिंह धोनी का भारत के लिए आखिरी मैच था। आईसीसी वनडे वर्ल्ड कप 2023 में साउथ अफ्रीका ने पाकिस्तान को एक विकेट से पटखनी दी।
इस मैच में जीत हासिल कर साउथ अफ्रीका की टीम विश्व कप 2023 के पॉइंट्स टेबल में पहले स्थान पर पहुंच गई। भारतीय टीम दूसरे स्थान पर खिसक गई है। वहीं मैच में मिली हार के बाद पाकिस्तान टीम की सेमीफाइनल में पहुंचने की उम्मीदों को झटका लगा है। सिंघम रोहित शेट्टी और अजय देवगन की मोस्ट अवेटेड फिल्मों में से एक है। फैंस ने अब तक इस मूवी के दोनों पार्ट्स को बेशुमार प्यार दिया। वहीं तीसरा पार्ट भी लोगों का दिल जीत सके, इसके लिए एक्टर्स और मेकर्स जी तोड़ मेहनत कर रहे हैं। रोहित शेट्टी की फिल्म में एक्शन का डोज पहले से ज्यादा धमाकेदार होने वाला है। रोहित शेट्टी ने फिल्म की झलक दिखाई है। पति की लंबी आयु के लिए मनाया जाने वाले त्योहार करवा चौथ का इंतजार बॉलीवुड सेलिब्रिटीज भी बड़ी बेसब्री से करते हैं। इस साल बीटाउन की हसीनाएं शादी के बाद पहली बार अपने पति की लंबी उम्र के लिए करवा चौथ का व्रत रखेंगी। शादी के बाद किस किस अभिनेत्री का पहला करवा चौथ है, यहाँ देखिए लिस्ट। सच्ची घटना पर आधारित web series the railway man का मोस्ट अवेटेड टीजर जारी हो गया है। धमाकेदार टीजर के साथ सीरीज की रिलीज डेट का ऐलान भी कर दिया है। एक बार फिर दिवंगत अभिनेता इरफान खान के बेटे बाबिल खान अपने अभिनय का जादू चलाते दिखे। उनके साथ आर माधवन भी नजर आएंगे। बॉलीवुड अभिनेत्री मलाइका अरोड़ा खूबसूरती और फिटनेस के मामले में यंग एक्ट्रेसेस को टक्कर देती हैं। एक्ट्रेस की एक एक अदा पर फैंस अपना प्यार लुटाते हैं। हाल ही में अभिनेत्री मलाइका अरोड़ा एक इवेंट में शामिल हुई। इस दौरान मलाइका ने अपने एथनिक लुक में ग्लैमर का तड़का लगाया। एक्ट्रेस का वीडियो सोशल मीडिया पर सामने आया है। प्रोडक्शन पिरामिड में जीएलई जीएलसी के ऊपर और टॉपलाइन जीएलएस के नीचे बैठती है। अपडेटेड जीएलई एसयूवी को फरवरी में दुनिया के सामने प्रदर्शित किया गया था और ये मूल रूप से एक नया वर्जन है। नवीनतम संस्करण में बदलावों में सामने की तरफ एक नया बम्पर, एलईडी हेडलाइट में बदलाव, अपडेटेड टेल लाइट्स और अलॉय व्हील का एक नया सेट शामिल है।